राजधानी दिल्ली में तापमान लगभग 42 डिग्री सेल्सियस के आसपास है। हीट वेव जैसे हालात अब एनसीआर में बढ़ने लगे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा स्थिति खराब हो रही है वो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की सीमाओं पर। सबसे पहले देखिए डॉपलर रेडार की इमेज, और यहाँ पर आपको कहीं भी बादल नज़र नहीं आएंगे। इसी वजह से एयर क्वालिटी इंडेक्स भी खराब होता हुआ नजर आ रहा है दो सौ ढाई सौ के आसपास, और तापमान में लगातार वृद्धि है। ये राजधानी दिल्ली है, हरियाणा को देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश को और राजस्थान के पूरे इलाके में यहाँ आपको कहीं भी बादल बनते हुए नजर नहीं आएंगे। उसके बाद आपको सीधे मैप पे लेके चलते हैं और कल यानी सात तारीख की तस्वीर दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर जो रेड जोन, ऑरेंज जोन का इलाका दिख रहा है, ये वो इलाका है जहाँ पे तापमान सबसे ज़्यादा बढ़ेगा। खास बात यह है कि इसी इलाके में कल तीसरे चरण का चुनाव भी है, तो क्या थर्ड फेज के इलेक्शन में थर्ड डिग्री का जो तापमान है वो भी नजर आएगा कि यहाँ पे आगरा को आप देख सकते हैं, इसके बाद ग्वालियर को देख सकते हैं, गुना को, विदिशा, ये पूरा इलाका, मैनपुरी, एटा, इटावा, ये पूरा इलाका है, बदायूं का वो इलाका है जहां पर कल चुनाव होने वाला है, मतदान होने वाला है और इसी इलाके में सबसे ज़्यादा गर्मी है। दिल्ली एनसीआर की स्थिति भी बहुत ज़्यादा बेहतर नज़र नहीं आ रही। कुलदीप श्रीवास्तव जी हमारे साथ बात करने के लिए है, प्रमुख वैज्ञानिक है, वरिष्ठ वैज्ञानिक है। सर, अगर दिल्ली एनसीआर की सबसे पहले चर्चा करें तो यहाँ पर बादल नहीं है, यहाँ पर हवा की गति बहुत कम है, तो कैसी स्थिति है तापमान की?
हाँ, दिल्ली एनसीआर की बात करेंगे तो कल हमारे पास जो सफदरजंग ऑब्जर्वेटरी में टेम्परेचर 41.6 रिपोर्ट किया गया था, तो ये काफ़ी हाई टेम्परेचर है और नॉर्मल लगभग हमारे पास 40 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास इन दिनों रहता है। और चूंकि सिचुएशन में अभी फ़िलहाल हमारे पास एक दो दिनों में कोई ख़ास चेंज आने के चांसेस नहीं है, तो टेम्परेचर लगभग बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास और कुछ आउट स्कर्ट्स में तैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास दिल्ली एनसीआर में टेम्परेचर रिपोर्ट किया जा सकता है। तो जो गर्मी का आपके पास बढ़ा हुआ तापमान है वो कंटिन्यू रहेगा।
सर, अगर उसके अलावा जिस तरीके से हम इस मैप में देख पा रहे हैं, जो मध्य प्रदेश का इलाका है, उत्तरी मध्य प्रदेश का और दक्षिण और मध्य उत्तर प्रदेश का, वहाँ पर तापमान बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, इसके पीछे की वजह क्या है जो सेंट्रल इंडिया के?
हाँ, देखिए यहाँ पर आपने जैसे पहले ही बताया कि पूरे नॉर्थ वेस्ट इंडिया में अभी हमारे पास कुछ भी क्लाउड नहीं है, रेनफॉल एक्टिविटी नहीं है और कोई भी फिलहाल वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का इस तरह से आ, जो प्लेन्स में आप कह सकते हैं कोई भी प्रभाव नहीं है और अगले दो से तीन दिनों में इतना कोई खास प्रभाव रहने वाला भी नहीं है, तो इसके चलते आसमान साफ रहेगा। और जो आपके पास एरिया है साउथ वेस्ट यूपी का, जहाँ पर देखेंगे कि हमारे पास आगरा का जो कल टेम्परेचर है 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिपोर्ट किया गया था, तो आज लगभग आगरा के आसपास का जो एरिया है आपने पहले ही बता दिया, ग्वालियर और जो नॉर्थ ईस्ट राजस्थान का एरिया है वहाँ पर टेम्परेचर लगभग चालीस चौवालीस डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास रहेगा। हो सकता है कि एक दो नेबरिंग एरिया में टेम्परेचर पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड को भी टच कर जाए। तो फिलहाल ये सिचुएशन हमारे पास अगले तीन दिनों तक उस जगह पर बनी रहेगी।
सर, कल ही वहाँ पर मतदान भी होने वाला है, लोग कतारों में होते हैं। दिल्ली एनसीआर की बात करें तो भी लोगों को बाहर निकलना पड़ता है। ऐसे में आपका क्या सुझाव होगा, किस तरीके से हीट वेव या फिर भयंकर गर्मी से बचा जा सकता
देखिए, हमारे पास जो अधिकतम टेम्परेचर जो बढ़ता है वो लगभग आप कहेंगे कि एक एक बजे से लेकर के लगभग साढ़े तीन चार बजे तक काफ़ी टेम्परेचर बढ़ता है और उसी के मध्य हमारे पास पूरे जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया में सभी जगहों पर अधिकतम तापमान रिपोर्ट किया जाता है लगभग तीन साढ़े तीन बजे के आसपास। तो एक से चार का जो मध्य होता है टेम्परेचर होता है उसमें लगभग चालीस डिग्री के आसपास या उससे ऊपर हमारे पास आता है। तो फिलहाल अगर उस पीरियड को हम अवॉइड कर सकते हैं किसी तरह से बेटर रहेगा। आप उस पीरियड में अपने घरों में रहें या फिर ऑफिस में हैं तो ऑफिस में रहें, अत्यंत ज़रूरी हो तो तभी बाहर निकलें और पानी वगैरह का आप यूज कर
है? यानी मतदान के लिए अगर बाहर निकले तो भी हल्के कपड़े पहने, पानी बहुत ज़्यादा लाते ले रहें, फ्लूइड ज़्यादा लेते रहें ताकि डिहाइड्रेशन ना हो।
हाँ, निश्चित तौर पे, क्योंकि हमारे पास जब टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ा होता है, इवेपोरेशन ज़्यादा होता है तो आपके पास बॉडी में आ, मतलब पानी की कमी हो सकती है। तो इसलिए आप उस समय निश्चित तौर पर जब भी बाहर निकल रहे हैं तो पानी सफिशिएंट अमाउंट में यूज़ करें।
तो बिल्कुल तीसरे चरण का चुनाव है तो क्या थर्ड डिग्री यहाँ पर जो मौसम का है वो भी नज़र आएगा, क्योंकि पूर्वोत्तर भारत को छोड़ दीजिए और पहाड़ी इलाकों को छोड़ दीजिए, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट को छोड़ करके समूचे भारत में तापमान बेहद तेज गति से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में अगर आप शहरों में रहते हैं तो दोपहर के वक्त बाहर निकलना कम कर दीजिए और मतदान के लिए अगर जाना ज़रूरी है, जमहूरियत की जंग है, लोकतंत्र का उत्सव है, तो भी खूब पानी पीजिए और हल्के कपड़े पहन के खुद को डिहाइड्रेट रखते हुए मतदान में शामिल होजिए, अपने अधिकार का उपयोग कीजिए। दिल्ली एनसीआर में गर्मी का प्रकोप है, लू ने दस्तक दे दी है और हीट वेव से एनसीआर ही नहीं बल्कि दक्षिण और मध्य उत्तर प्रदेश के साथ साथ उत्तरी मध्य प्रदेश भी प्रभावित होंगे, जहां कल मतदान होने वाला है। इसके अलावा अगर राजस्थान के पूर्वी इलाकों की बात करें तो वहां भी तापमान 45 डिग्री से ज़्यादा ही नजर आएगा। ऐसे में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है, ऑरेंज अलर्ट इन इलाकों में जहां पर मतदान होने वाला है और ख़ास तौर पर राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश को लेकर। ऐसे में अगर आपको निकलना है बाहर तो कोशिश कीजिए कि दोपहर 12 बजे से लेकर शाम 4-5 बजे तक बाहर ना निकले और अगर निकलना बहुत ज़रूरी है तो खूब पानी पिए, खुद को डिहाइड्रेटेड रखे, फल और सब्जी ऐसे लीजिए जिससे आपको लू के प्रकोप से बचा जा सके। तो अब लू ने दिल्ली एनसीआर ही नहीं समूचे उत्तर भारत के मैदानी हिस्सों में दस्तक दे दी है और आने वाले दिनों में तापमान बढ़ता हुआ ही नजर आएगा। राजधानी दिल्ली एनसीआर में लू की शुरुआत हो चुकी है। तापमान इस वक्त 42 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा है, जो आने वाले 3 से 4 दिनों में 45 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। और ये हालात तो दिल्ली के साथ गुरुग्राम, सोनीपत, नोएडा यानी गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद और आसपास के इलाके के हैं। लेकिन अगर मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की बात करें, खास तौर पर दक्षिणी और मध्य उत्तर प्रदेश और उसके अलावा अगर मध्य प्रदेश के साथ उत्तर प्रदेश के इलाके की बात करें, जहां पर कल मतदान होने वाला है, ये वो पूरा इलाका है जहां तीसरे चरण का मतदान है और यहां पर तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा रहेगा, यानी हीट वेव और लू का प्रकोप। ऐसे ही हालात राजस्थान के पूर्वी इलाकों में भी रहेंगे। अगर आप पूर्वोत्तर भारत में रहते हैं, हिमालय के पहाड़ी क्षेत्रों में ईस्टर्न या वेस्टर्न घाट को छोड़ दिया जाए तो लगभग पूरे भारत में तापमान 40 डिग्री से ज़्यादा है। यूवी रेज की वजह से एयर क्वालिटी इंडेक्स अभी 200 के आसपास बना हुआ है। तापमान बढ़ रहा है, हवा की गति बहुत धीमी है और नमी की मात्रा अगर दिल्ली एनसीआर को जोड़ लिया जाए तो लगभग 20 फीसदी के आसपास बनी हुई है। लेकिन चंबल नदी के आसपास का पूरा इलाका जहां पर मतदान होना है, वहां तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। मौसम विभाग की माने तो जो हीट वेव का दौर है ये 7 तारीख से लेकर 10 तारीख तक रहेगा। उसके बाद हवा की गति के लिहाज से कुछ राहत मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। लेकिन फिलहाल अगर दिल्ली एनसीआर के साथ अगर आप समूचे उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में रहते हैं तो दोपहर 12 बजे से शाम के 4 बजे तक घर के बाहर जब तक बहुत आवश्यकता ना हो मत निकलिए। अगर आपको निकलना है तो शेड्स का इस्तेमाल करें, यानी जितना संभव हो उतनी अम्ब्रेला लेकर निकले, पानी खूब ज़्यादा पिए, बाहर निकलना मजबूरी है तो सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें। पानी के साथ साथ आप तरल जूसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे आप अपनी स्किन का ख्याल रख सकें। अगर गॉग्स लगाएंगे तो आंखों को राहत मिलेगी, वरना दोपहर के वक्त आंखें खुलना भी दूभर हो जाता है और आई फ्लू जैसी, डिहाइड्रेशन जैसी भी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो उत्तर भारत में अब गर्मी, घनघोर गर्मी, भयंकर गर्मी के साथ लू और हीट वेव ने दस्तक दे दी है। ऐसे में ज़रूरी है अपने शरीर के अंदर तरल को बढ़ा के रखा जाए, क्योंकि जिस तरीके का तापमान है ऐसे में पसीने के साथ अगर आप डिहाइड्रेट हो जाते हैं, सोडियम की कमी आ जाती है तो चक्कर आने जैसी समस्या भी हो सकती है। लिहाजा जहां मतदान का तीसरा चरण है, वहीं जो तीसरे फेज का इलाका है वहां पे गर्मी का प्रकोप भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अपना ख्याल रखें, ये बेहद ज़रूरी है। कैमरा सहयोगी जैनेन्द्र के साथ राहुल डबास, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।